हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Access Academy पर। साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आप सभी की आगामी UPTET, CTET, सुपरटेट की तैयारी के लिए free of cost previous year question series चलाई जा रही है। उसके अंतर्गत आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं हिंदी की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज। और ये वीडियो सीरीज आप सभी की आगामी UPTET, CTET, सुपरटेट, यूपी लेखपाल भर्ती, यूपी ट्रिपल एससी की तरफ से आयोजित की जाने वाली PT exam, SSC GD exam, Uttar Pradesh police भर्ती परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी के लिए। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है, अपमान में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन ए औ, ऑप्शन बी अप, ऑप्शन सी अत, ऑप्शन डी अप। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं उपसर्ग हमेशा मूल शब्द के आगे लगते हैं और प्रत्यय जो होते हैं वो मूल शब्द के पीछे लगते हैं। दोनों नए शब्द का निर्माण करते हैं और दोनों के जुड़ने से शब्द के अर्थ में परिवर्तन होता है। तो जैसे मान में जो उपसर्ग जुड़ा है वो अप है और इस प्रश्न का right answer option number D होगा। अगला प्रश्न है, दुरावस्था में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन ए दुष, ऑप्शन बी दुर, ऑप्शन सी आओ और ऑप्शन डी दू। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, पराजय में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन ए परि, ऑप्शन बी प्रा, ऑप्शन सी परा, ऑप्शन डी आ। तो साथियों, इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, परा उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न है, प्रश्न है द्विगु समास का उदाहरण है। ऑप्शन ए माता पिता, ऑप्शन बी यथाशक्ति, ऑप्शन सी नवग्रह, ऑप्शन डी पीताम्बर। तो साथियों, द्विगु समास का उदाहरण पूछा गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। द्विगु समास उस समास को कहते हैं जिसमें प्रथम पद संख्यावाची हो। तो इसमें नौ ग्रह यानी नौ ग्रहों का समूह, पहला पद नौ संख्यावाची है, इसलिए इस प्रश्न का right answer option number C हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? Option A Brahmi, option B Devanagari, option C Kharosthi, option D Gurmukhi. तो इस प्रश्न का right answer option number B होगा। हिंदी हमेशा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, वहीं पंजाबी गुरमुखी लिपि में लिखी जाती है। अगला प्रश्न है, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन ए छह, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी सात और ऑप्शन डी चार। तो इस प्रश्न का right answer option number A होगा, सर्वनाम के कुल छह भेद होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, आकाश पाताल के बीच लगने वाले चिन्ह को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए अल्पविराम चिन्ह, ऑप्शन बी विस्मयादिबोधक चिन्ह, ऑप्शन सी योजक चिन्ह और ऑप्शन डी उद्धरण चिन्ह। तो इस प्रश्न का right answer option number C होगा। आकाश पाताल के बीच में इस ये वाला जो चिन्ह है इसको योजक चिन्ह के नाम से जाना जाता है। यह नई साड़ी है, वाक्य में नई शब्द क्या है? ऑप्शन ए सर्वनाम है, ऑप्शन बी क्रिया है, ऑप्शन सी क्रिया विशेषण है, ऑप्शन डी विशेषण है। तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नई जो है वो विशेषण है। आप सभी लोग जानते हैं किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन ए आम्र, ऑप्शन बी दूध, ऑप्शन सी शहीद, ऑप्शन डी खिड़की। तो साथियों ये सारे तद्भव हैं, ये सारे तद्भव हैं। तो इस प्रकार इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आम्र जो है तत्सम शब्द है और इसका तद्भव आम होता है। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। Option A bank, option B अमीर, ऑप्शन सी अग्नि, ऑप्शन डी मुंह। तो साथियों इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी होगा, मुंह। यह जो है तद्भव शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? इस पॉइंट को स्पेशली फोकस करना है सभी साथियों को। Option A Dinkar, option B Ravi, option C Anshumali, option D Yamini. तो यामिनी जो है सूर्य का पर्यायवाची नहीं है, बाकी रवि, दिनकर, अंशुमाली, भास्कर ये सभी सूर्य के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है, मनोरथ शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन ए मना धन रथ, ऑप्शन बी मन धन ओरथ और ऑप्शन सी मनोधन रथ, ऑप्शन डी मन धन रथ। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मनोरथ शब्द का सही संधि विच्छेद मनः धन रथ है। अगला प्रश्न है, विद्यार्थी किस संधि का उदाहरण है? ऑप्शन ए वृद्धि स्वर संधि, ऑप्शन बी गुण स्वर संधि, ऑप्शन सी व्यंजन संधि का, ऑप्शन डी दीर्घ स्वर संधि का। तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है विद्यार्थी। जैसे हिमालय, विद्यालय, पुस्तकालय, ये सारे दीर्घ स्वर संधि के उदाहरण हैं। संधियों की बात की जाए तो संधियां तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? एक होती है स्वर संधि, दूसरी होती व्यंजन संधि और तीसरी होती है विसर्ग संधि। अगला प्रश्न है, दिग्भ्रम का उदाहरण है, किस संधि का उदाहरण है? ऑप्शन ए विसर्ग संधि, ऑप्शन बी अयादि स्वर संधि का, ऑप्शन सी व्यंजन संधि का और ऑप्शन डी यण स्वर संधि का। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दिग्भ्रम जो है ये व्यंजन संधि का उदाहरण है और इसका अगर संधि विच्छेद हम करेंगे तो ये बनेगा दिक धन भ्रम। क्या बनेगा? दिक धन भ्रम बनेगा। तो ध्यान रखना है, व्यंजन संधि का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, बिल्ली छत से कूद पड़ी में कौन सा कारक है? ऑप्शन ए अधिकरण कारक, ऑप्शन बी कर्म कारक, ऑप्शन सी संप्रदान कारक, ऑप्शन डी अपादान कारक।
तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बिल्ली छत से कूद पड़ी में अपादान कारक है। और अपादान कारक क्यों है? अपादान कारक का प्रयोग पृथकत्व के रूप में किया जाता है और यहाँ बिल्ली छत से कूदी यानी छत से अलग होने का अर्थ आ रहा है, इसीलिए इसमें अपादान कारक है। नीचे लिखे गए वाक्य के लिए एक शब्द बताइए, जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए क्या प्रयोग होगा? Option A SSB, option B satyagrahi, option C Yudhishthir, option D अश्वारोह। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी युधिष्ठिर होगा। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए युधिष्ठिर शब्द का प्रयोग होगा। अगला प्रश्न है, शैव किसे कहते हैं? ऑप्शन ए जो शक्ति की उपासना करता है, ऑप्शन बी जो शिव की उपासना करता है, ऑप्शन सी जो विष्णु की उपासना करता है, ऑप्शन डी जो किसी की भी उपासना नहीं करता है। जो किसी की भी उपासना नहीं करता है उसे नास्तिक कहते हैं। तो ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं। ऊपर में से तीन में से कौन सा ऑप्शन होगा? तो शैव उन्हें कहते हैं जो शिव की उपासना करते हैं और right answer option number B होगा। अगला प्रश्न है, वाचाल किसे कहते हैं? ऑप्शन ए जो जल्दी जल्दी चलता है, गलत होगा, ये नहीं होगा। जिसकी चालना ठीक हो, ये भी गलत होगा, ये ऑप्शन नहीं होगा। जो बहुत बोलता है और जो बहुत चुप रहता है, जो चुप रहता है वो भी नहीं होगा। तो इस प्रश्न का right answer option number C होगा, जो बहुत बोलता है उसे ही वाचाल कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, श्याम धीरे धीरे चलता है में धीरे धीरे शब्द क्या है? ऑप्शन ए क्रिया, ऑप्शन बी क्रिया विशेषण, ऑप्शन सी विशेषण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो धीरे धीरे में क्रिया शब्द का प्रयोग, क्रिया विशेषण शब्द का प्रयोग हुआ है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, जो किसी संज्ञा, सर्वनाम या क्रिया या खुद विशेषण की विशेषता बताए उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। अगला प्रश्न है, जो निम्नलिखित शब्दों में वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन पहला है, इसमें सही वर्तनी का चयन करना है। ऑप्शन ए आनुषंगिक, ऑप्शन बी आनुषंगिक, ऑप्शन सी अनुषांगिक, ऑप्शन डी आनुषंगिक। तो 50 वाले प्रश्न में राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आनुषंगिक जो है ये सही जो है वर्तनी है। अगला प्रश्न है, सही वर्तनी का चयन कीजिए। ऑप्शन ए अंताक्षरी, ऑप्शन बी अंत्याक्षरी, ऑप्शन डी अंत अक्षरी, ऑप्शन डी अंताक्षरी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अंत्याक्षरी जो होता है ये सही वर्तनी होती है। अगला प्रश्न है बावन, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। सुषमा, बी है सुषमा, सुषमा और option C Sushma, option D है सुषमा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सुषमा जो है वो शुद्ध वर्तनी है। अगला प्रश्न देखते हैं, जो प्रत्ययों से संबंधित हैं। नीचे कुछ दिए गए शब्द दिए गए हैं, प्रत्येक शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय को चुनना है। ऑप्शन ए, ए प्रश्न है घुमक्कड़, ऑप्शन ए ओड़ा नहीं है, ऑप्शन बी अक्कड़, ऑप्शन सी आक, ऑप्शन डी ऊ। बहुत सिंपल सा प्रश्न है और सिंपल सा आंसर है, option number B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है डिबिया में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन ए ईया, ऑप्शन बी ऊ, ऑप्शन सी आई, ऑप्शन डी ई। तो ये भी बहुत ही सरल सवाल था, ऑप्शन नंबर ए ईया प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा बादल का पर्यायवाची है? ऑप्शन ए आ, ऑप्शन बी ऊ, ऑप्शन सी उक और ऑप्शन डी अक। इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बता रहा है उक। इस प्रश्न में कुछ त्रुटि नजर आ रही है साथियों, क्योंकि बादल का पर्यायवाची से यहाँ संबंध नहीं है। यहाँ पर पूछा जाया गया होगा कि भावुक शब्द में क्या, भावुक शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है, ये पूछा गया होगा, तब इसमें भाव धन उक से उक प्रत्यय सही होगा। तो बादल नहीं है, इसमें निम्नलिखित शब्द जो है भावुक में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है ये पूछा गया होगा। और अगर निम्नलिखित में से कौन सा बादल का पर्यायवाची है, तो अगर ये पूछा जाता तो इसके लिए आपको नीचे वाले प्रश्न में आंसर दिख रहे हैं, कुछ मिस्टेक हो गई है टाइपिंग में। इंद्रियों को जीतने के लिए एक शब्द के लिए ऑप्शन यहां होंगे, दो बार हो गया तो बादल वाला ऑप्शन यहां होगा और इसका right answer option number A होगा। नीरद, नीरज अंबुज जो है कमल के पर्यायवाची हैं, वही अंबु आपको बता दें पानी के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न है इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द का प्रयोग कीजिए। ऑप्शन ए दूरदर्शी, ऑप्शन बी दत्तचित्त, ऑप्शन सी कुशाग्र बुद्धि, ऑप्शन डी जितेंद्री। तो इंद्रियों के जीतने वाले के लिए एक शब्द का प्रयोग करते हैं तो वो जितेंद्री कहलाएगा। अगला प्रश्न है आहा आप आ गए वाक्य में आहा शब्द क्या है? ऑप्शन ए संज्ञा, ऑप्शन बी सर्वनाम, ऑप्शन सी अव्यय, ऑप्शन डी विशेषण। देखो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या प्राणी के नाम को संज्ञा कहते हैं तो संज्ञा नहीं होगा, प्राणी का नाम कहाँ है आहा। सर्वनाम संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं तो वो भी नहीं है, सर्वनाम भी नहीं। विशेषण वो होता है जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताए तो ये भी नहीं होगा। इस प्रकार इस प्रश्न का right answer option number C होगा, अव्यय। आहा शब्द एक अव्यय है। अगला प्रश्न है, प्रश्न है निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए नदी, ऑप्शन बी पानी, ऑप्शन सी इलायची, ऑप्शन डी प्यास।
तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पानी। आप सभी, नदी बहती है, इलायची खाता है नहीं, खाई जाती है, प्यास बुझ गई, बुझा गई नहीं, बुझ गई। तो इस प्रकार बोलकर देख सकते हैं और आप राइट आंसर, पानी पिया जाता है, पानी बहता है, पानी बहुत है, इस तरीके से आप कंफर्म कर सकते हैं और राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आज के वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है, पवन का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन ए पाधन अवन, ऑप्शन बी पाधन वन, ऑप्शन सी पोधन अन, ऑप्शन डी पौधन अन। तो साथियों इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी होगा पोधन अन। तो साथियों ये थी UPTET, CTET, सुपरटेट और उन सभी एग्जाम्स के लिए हिंदी की पहली Practice Set जिसमें हिंदी पूछी जाती है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो सीरीज जो शुरू की गई है हिंदी के लिए आप सभी की आगामी सभी एग्जाम्स जैसे UPTET, CTET, सुपर टेट, यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से पीटी का आयोजन, एसएससी जीडी भर्ती परीक्षा, यूपीपी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा, यूपीएसआई, मतलब जिनमें हिंदी पूछी जाती है उन सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल है और आप सभी की सभी आगामी परीक्षाओं के लिए हेल्पफुल साबित होगी। उम्मीद करते हैं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का दिन शुभ हो।